नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे इश यूटूब चैनल में स्वागते तो दोस्तों आज मैं बताने वाल हूँ सुबे खाली पेट दन्या का पानी छान कर पिने से क्या फाइदा होगा उसी के बारे में बताने वाला हूँ तो दोस्तों वीडियो के एंड तक देखते रहें दोस्तों आपके किच्चन में रखे कई मसाले स्वाथ बढ़ाने के साथ साथ हेल्थ के लिए भी फाइदे मन्द होते है इन मसालों का साई से इस्तेमाल, साई से सेथ के लिए बेद लाबकरी सावित होता है इसी तरह का मासाला दन्या है खाली पेड इसके सेवन से सेथ को कई फाइदे है यह पांचन तंत्र के लिए बेद फाइदे मत है यह गेस ब्लोटिंग जैसी समस्याव से छुटकरा दिलाता है इसके सेवन से स्कीन हेल्दी होती है और दोस्तों ब्लड सुगर करें कंट्रोल खाली पेड दन्या पानी फिना डाइबिटीज के मुरीजों के लिए बेद लाब करी है इससे में कई ऐसे कई तत्व मोजुद होते हैं जो बाइबिटीज का कंट्रोल करते हैं बलड सुगर के मरीजों को रोजाना देनिया पानी का सेवन करना चाहिए और यूमिनिटी बूश्ट करे देनिया में कई तरह के एंटी ओक्षिडेंट पाए जाते हैं इसके सेवन से यूमिनिटी बूश्ट होती है यह रोग प्रति रोधक चमता को मज़बूत करता है देनिया पाउडर में विटामिन A और विटामिन C के अलावा अन्य कई पोसक तत्व भी मोजित होते है इसके सेवन से सर्दी जुकाम बुखार से छुटकारा मिलता है हाट को हेल्दी बनाए देनिया पानी के नियमित सेवन से हाट हेल्दी होता है यह दिल को मजबूत बनाता है इसके सेवन से बेट कोलेस्ट्रोल कम होता है यह हाट अटेक के खत्रे को कम करता है हाट को हेल्दी बनाए रखने के लिए रोजाना देनिया पानी का सेवन किया जा सकता है वजन कंट्रोल करे खाली पेट दन्या पानी पीने से पाचन तंत्र मोजबूत होता है यह कब्ज गेस ब्लोटिंग से छुटकारा दिलाता है इसके सेवन से पेट अच्छे से अच्छे साप होता है पेट के लिए दन्या पानी का सेवन बहुत लाब करें यह पेट की चर्वी को खत्म करने में मददकार है इसके सेवन से मोटा का मोटा पक कम होता है तवचा में निखार लाए दन्या पानी के रोजाना सेवन से तवचा में निखार आता है दन्या में एंटी बेक्टरियल और एंटी फंगल गूर मोजूत होते जो त्वच्चा को साप वस्वस्त रख का चमकदार बनाते हैं तो दोस्तों वीडियो में दीगई जानकारी गरुरेन उसको और सामने जानकारी पर आदे रही थे इसे अपनाने से पहले डॉक्टर से सलाथ जुरू ले तो मिलते हैं एक लिए वीडियो में और नजानके साथ जै हिन जै भारत